हैलो दोस्तों, मैं रोहित सरफराज और आप देख रहे हैं Tech. तो दोस्तों, आज की वीडियो में हम बात करने वाले हैं 5G network के बारे में। मेरे पास कुछ इंस्टाग्राम पर मैसेज आ रखे हैं और उनमें बोला गया है कि 5G network कब आ रहा है और किन किन शहरों में ये स्टार्ट होगा और 5G network आने के बाद 4G mobile का क्या होने वाला है। आज की वीडियो में मैं आपको यही बताने वाला हूँ कि 5G network आने के बाद 4G mobile का क्या होगा और 5G network कब आ रहा है और किन सिटी में आपको ये देखने को मिलेगा। तो दोस्तों I hope आपको ये वीडियो जरूर पसंद आएगी, क्योंकि आज मैं इस वीडियो में आपको बताने वाला हूँ कि 5G network आने के बाद 4G mobile का क्या होने वाला है और क्या आपको इसमें बेनिफिट होने वाला है और क्या आपको इसमें नुकसान होने वाला है। तो दोस्तों वीडियो में बने रहे, वीडियो पूरा देखें और वीडियो पसंद आए तो लाइक करना बिल्कुल भी ना भूले। चलिए शुरू करते हैं आज की वीडियो। तो दोस्तों सबसे पहले हम बात करते हैं कि 5G network किन सिटी में आपको देखने को मिलने वाला है और कौन कौन सी कंपनी ये 5G network लेकर आएगी। तो दोस्तों जियो ने अनाउंसमेंट कर दिया है कि 5G network अब 1000 सिटी में, जो बड़े सिटी हैं उनमें आपको देखने को मिलेगा। जो छोटे शहर है उनमें आपको 5G network अभी देखने को नहीं मिलेगा। जो बड़े सिटी हैं आपको उनमें नेटवर्क आपको देखने को मिलेगा 5G network. अगर आप बड़े सिटी में आते हैं तो आपको 5G network देखने को मिलेगा। और अगर आपके मन में ये क्वेश्चन है कि 5G network आने के बाद कि 4G mobile का क्या होगा, वो भी मैं आपको इस वीडियो में बताऊंगा। उससे पहले मैं आपको बता दूं, अगर आप 5G network का वेट कर रहे हैं और आपने 5G mobile पहले से ही ले रखा है तो आपको इसका कोई बेनिफिट नहीं होने वाला है, क्योंकि 5G network आने के बाद जो 4G plan है उनसे आपका 5G network जो आएगा, 5G plan आपको उसमें महंगा देखने को मिलेगा, लेकिन स्पीड आपको कुछ खास देखने को नहीं मिलने वाला। जब से आया है तब से आपको देखने को मिलेगा कि आपका जो आपका 4G network है वो सही से नहीं चलता। कुछ कुछ गांव तो ऐसे हैं आपका 4G network तो आता ही नहीं है, वहाँ पर 2G चलता है। तो ध्यान देने वाली बात यह है कि अगर आपने 5G mobile ले रखा है और आप 5G network का वेट कर रहे हैं तो आपको इसमें कोई बेनिफिट नहीं होने वाला है, क्योंकि कुछ सिटी ऐसे हैं जहां पर आपको ठीक ठाक 5G network देखने को मिल जाएगा, लेकिन कुछ गांव ऐसे हैं वहां पर आपका 5G network आने के बाद बिल्कुल भी नहीं चलने वाला है। तो मैं आपको ये सजेस्ट करूंगा कि अगर आप 4G mobile पर हैं अभी फ़िलहाल तो आप 4G पर ही रहें, 5G पर आने की आप बिल्कुल भी कोशिश ना करें। और अब आते हैं उस क्वेश्चन पर कि 5G network आने के बाद 4G mobile का क्या होगा। तो आपको बता दें, अगर आप 5G network का वेट कर रहे थे और आपने 5G mobile ले रखा है तो आप इसमें कोई देरी नहीं कर सकते, आप 5G network चला सकते हैं अपने मोबाइल में। लेकिन अगर आपने 4G mobile ले रखा है तो कंपनी उसका भी आपको ऑप्शन देगी।
आप 4G network use कर सकते हैं। जैसे आपने पहले किया था, अगर आपका 4G mobile आपने ले लिया तो 4G network आप चला सकते हैं। अदरवाइज अगर आपने 4G network नहीं ले रखा है तो आप उसमें 3G और 2G भी नेटवर्क चला सकते हैं। आपने इस चीज़ का ध्यान दिया होगा। तो इसमें आपका कोई क्वेश्चन में कोई आपको नहीं फंसने वाली बात है कि अगर आपका 5G network आ जाता है तो आपका 4G नहीं चलेगा, आपका 4G भी परमानेंटली चलने वाला है। इसमें आपका कोई क्वेश्चन का, अगर आप ये सोच रहे हैं कि आपका 4G network नहीं चलेगा तो ये आपकी बेवकूफ़ी है। आपका 4G network अच्छे से चलने वाला है। और मैं आपको सजेस्ट करूँ तो आप 5G में अभी बिल्कुल भी ना आए, क्योंकि आपका 5G network जब से आएगा तब तक आपका 5G mobile भी बेकार हो जाएगा। तो आप अभी 4G में ही रहें और आप अपना अच्छे से इंजॉय करें 4G network में ही। तो दोस्तों मेरा आज ये क्वेश्चन जो मेरे पास इंस्टाग्राम पर आए थे, इसका मैंने आपको आंसर दे दिया है। अगर आपको इसमें भी जरा सी भी आपको क्वेश्चन में आंसर जो मिला है, अगर आप इस चीज़ से संतुष्ट हैं तो वीडियो जरूर लाइक करें, वीडियो लाइक कर दीजिए, चैनल सब्सक्राइब कर दीजिए और बेल आइकन दबा दीजिए, क्योंकि मैं ऐसी टेक से रिलेटेड वीडियो लेकर आता रहता हूँ और मोबाइल के रिव्यूज़ भी करता रहता हूँ, उनकी अच्छी बुरी बातें वो आपके सामने रख देता हूँ। तो मैं मिलता हूँ आपको नेक्स्ट वीडियो में, तब तक के लिए जय हिंद।